नमस्कार, जय हिंद, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है जिसे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अपडेट जानने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल के साथ जुड़ रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले समय में जितने भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हों उनकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक पहुंचे। सब्जेक्ट में जहां पे आप क्लियरली देख सकते हैं, provision of compensatory time and assistant of scribe for person with benchmark disabilities in examinations conducted by the Jammu and Kashmir Service Selection Board JKSSB। आने वाले दिनों में jkssb जितने भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने जा रहा है, तो ऐसे सभी कैंडिडेट अगर वो PWD हैं तो उनको जहाँ पे कंपनसेटरी टाइम दिया जाएगा। तो इसके साथ साथ अगर कैंडिडेट बिल्कुल नहीं लिख सकता है, नहीं देख सकता है, तो ऐसे में ऐसा कैंडिडेट अपना scribe भी अपॉइंट कर सकता है, अपने साथ रख सकता है, जो कि उसके बिहाफ पे एग्जामिनेशन को लिखेगा। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं इसके लिए क्या कंडीशन है, आपको क्या करना होगा, इसके बारे में जहाँ पे आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। तो सबसे पहले जहाँ पे आप देख सकते हैं, for the examination conducted by the JKSSB Service Selection Board, a person with benchmark disabilities who is either blind, तो जहाँ पे बोला गया कि अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जो टोटली ब्लाइंड है, or even permanently disabled from writing with his own hand, वो अपने हाथ से ना तो वो परमानेंटली वो लिख भी नहीं सकता है, ऐसे में वो चूज़ कर सकता है। उसके सामने जहाँ पे दो ऑप्शन है, जहाँ तो वो कंपनसेटरी टाइम के लिए क्लेम कर सकता है, अदरवाइज़ वो अपने ओन scribe जो कि उसके बिहाफ पे लिखेगा उसको जहाँ पे सिलेक्ट कर सकता है। इसके लिए कौन कौन सा आप, आपको सर्टिफिकेट जहाँ पे साइन करवाना होगा। Choose to avail the facility of scribe and और compensatory time of twenty minute per hour of examination. जितना भी एग्जामिनेशन होगा जहाँ तो आपको कंपनसेटरी टाइम दिया जाएगा, अगर आप वो ऑप्ट करते हैं कि मुझे कंपनसेटरी टाइम दिया जाएगा तो 20 मिनट हर घंटे के आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। जैसे कि अगर किसी बच्चे को वन आवर मिलता है तो आपको वहाँ पे 80 मिनट मिलने वाले हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं on the production of a certificate. लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको कुछ सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करने होंगे from the competent medical board. Annexure A में आपको एक पूरा फॉर्मेट दिया गया है जो हम डिस्कस करने वाले हैं। उस एनेक्सर ए में जो फॉर्मेट दिया गया है, फॉर्मेट नंबर वन, उस फॉर्मेट को आपने फिल करके आपको मेडिकल बोर्ड जो भी होगा वहाँ से आपको उसको अटेस्टेड करवाना होगा। Provided the post for which the examination is being conducted, उसमें यह भी मेंशन करवाना होगा कि आप कौन सी पोस्ट के लिए एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं। Otherwise suitable for the such category of a person with disability, कि आपको कौन सी डिसेबिलिटी है वो भी आपको मेंशन करनी होगी। इसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट है, अगर आपके बिहाफ पे कोई लिखेगा उसके लिए क्या कंडीशन जहाँ पे रखी गई हैं उन्हें जहाँ हम डिस्कस करेंगे। दी फैसिलिटी ऑफ scribe, कि जो आपके बिहाफ पे लिखेगा आपका examination, for such candidate shall be available with the following condition. चलिए अब जान लेते हैं कि ओन scribe की क्या कंडीशंस हैं। नंबर वन, कैंडिडेट को अपना scribe खुद ही ढूंढना होगा, उसकी फैसिलिटी कैंडिडेट को खुद करनी होगी। नंबर टू बोला गया है पर्सन एंगेज्ड एज scribe, जो भी पर्सन आप एंगेज करेंगे as a scribe not Be the candidate for the same examination himself, वो उस एग्जामिनेशन में एक कैंडिडेट नहीं होना चाहिए। नंबर थ्री बोला गया है he shall not be the student of the same institution, जहाँ पे आपका सेंटर बना है उस इंस्टीट्यूशन का वो कोई कैंडिडेट नहीं होना चाहिए। Where the test is being conducted and also not to relative of the candidate, आपको अपना जो scribe चुनना है वो आपका रिलेटिव भी नहीं होना चाहिए। नंबर फोर कहा गया है the scribe shall be the student of the lower grade of the education. आप जहाँ पे लोअर ग्रेड का क्या मकसद है, आप जहाँ पे जान लें कि अगर आप कोई ग्रेजुएशन लेवल का टेस्ट देने जा रहे हैं तो आपका जो scribe होगा वो टेन प्लस टू होना चाहिए। अगर आपका कोई एग्जामिनेशन ट्वेल्थ बेस पे है तो आपका जो scribe होना चाहिए वो लोअर क्लास का होना चाहिए, it means कि वो टेंथ का हो सकता है। तो इस तरीके से जिस लेवल का आप एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं और उसके लिए जो एलिजिबल क्वालिफिकेशन रखी गई है आपका scribe उससे बिलो होना चाहिए। Candidate appearing in the examination. तो इसके साथ साथ जहाँ पे आप देखेंगे नंबर फाइव बोला गया है the scribe would need to produce a valid ID proof in original at the time of the examination. जब भी आपका एग्जामिनेशन होगा तो आपके scribe के पास भी एक वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए। नंबर सिक्स जहाँ पे बोला गया है if the candidate is deselected as assisting another PWD candidate, अगर ऐसा पाया गया कि कोई भी कैंडिडेट दूसरे कैंडिडेट की जहाँ पे हेल्प कर रहा है as a scribe in the examination, the candidature of the both the candidate shall be cancel. तो ऐसे में दोनों कैंडिडेट्स का जो कैंडिडेचर होगा उसे कैंसिल कर दिया जाएगा। अब हम जहाँ पे बात करेंगे कि एनेक्शर दो में भी जहाँ पे कुछ आपको चीज़ें दी गई हैं ओन scribe के लिए और इसके साथ साथ जो कंपनसेटरी टाइम है उसके लिए एनेक्शर वन आपको फिल करना है। चलिए उसको हम जहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। तो नंबर वन जहाँ पे आप देखेंगे, एक तो आपको application on the plain paper पे आपको एक एप्लीकेशन लिख के रखनी है। पर्सन विद डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट सेल्फ अटेस्टेड आपके पास होना चाहिए। Certificate regarding the physical limitation to write annexure one में दिया गया है। नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन में एक नोट दिया गया है for avail the facility of scribe. Scribe की फैसिलिटी लेने के लिए या कंपनसेटरी टाइम लेने के लिए सबसे पहले कैंडिडेट ने जब ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था तो वहाँ पे उसने मेंशन किया होना चाहिए कि वो जो कैंडिडेट है वो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, तभी वो scribe के लिए या कंपनसेटरी टाइम के लिए अप्लाई कर सकता है। अब आपको कौन कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो आपको वहाँ पे प्रोड्यूस करने हैं। Number one application on plain paper, number two person with disability certificate self attested आपके पास होना चाहिए। लेटर रिगार्डिंग फिजिकल लिमिटेशन जो कि एनेक्शर वन आप कैसे फिल करेंगे, कहाँ से आपने अटेस्टेड करवाना है, बात करेंगे। नोट सेकंड में बताया गया है candidate who wish to avail either facility, कोई भी फैसिलिटी कंपनसेटरी टाइम चाहे ओन scribe की कोई भी फैसिलिटी अगर कोई कैंडिडेट लेना चाहता है तो उसको एग्जामिनेशन सेंटर पे एक घंटा पहले वहाँ पे एडवांस में पहुँचना होगा। नंबर थ्री जो नोट है जहाँ पे बोला गया है कि कहीं भी, भी ऐसा पाया गया कि कोई कैंडिडेट फ्रॉड करके अपना पीडब्ल्यूडी उसने सर्टिफिकेट बनाया हुआ है तो उसे डिवार्ड कर दिया जा सकता है, उसके कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया।
नेक्स्ट दिया जाएगा।
आपके सामने जहाँ पे एनेक्शर वन रहेगा, एनेक्शर वन उस पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को फिल करना है जो कंपनसेटरी टाइम चाहता है एग्जामिनेशन में। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपने पूरी डिटेल आपने फिल करनी है। फिल करने के बाद सिग्नेचर जहाँ पे आपने chief medical officer, civil surgeon, medical superintendent किसी के भी आप जहाँ पे करवा सकते हैं। जो भी एक मेडिकल बोर्ड बना होगा, आप उससे जहाँ पे साइन करवा सकते हैं। एनेक्शर वन उसी के लिए रहेगा। अगर आप अपना ओन scribe चाहते हैं जो आपके बिहाफ पे आपके एग्जामिनेशन को लिखेगा, तो letter for undertaking for using own scribe, तो जहाँ पे आप देखेंगे अपना नाम यहाँ पे लिखना है, तो उसके बाद जो भी डिसेबिलिटी आपको है इस तरह से पूरी डिटेल, अपना नेम, अपना जो भी पोस्ट, उसकी जो क्वालिफिकेशन, पूरी चीज़ भरने के बाद I do hereby state that, जहाँ पे आपने उसका नाम फिल करना है जो आपके बिहाफ पे लिखेगा, अपने scribe का नाम आपने जहाँ पे लिखना है। इसके बाद जहाँ पे डिक्लेरेशन देने के बाद आप जहाँ पे साइन करेंगे, signature of the candidate with opting for scribe, तो जो ऑप्ट करने जा रहा है उस कैंडिडेट को जहाँ पे अपने सिग्नेचर करने हैं। करने के बाद इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों एनेक्शर भी हमने जहाँ पे डिस्कस कर लिए और इस इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन में जितनी भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स JKSSB के द्वारा कैंडिडेट्स को दी गई थी उन्हें भी हमें डिस्कस कर लिया है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि JKSSB द्वारा कुछ और भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आई हैं जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल के टच में रहें। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।